mahabharat की कथा में गांधारी गांधार देश के सुबल नामक राजा की पुत्री थी। जब गांधारी का विवाह नेत्रहीन धृतराष्ट्र से हुआ तो गांधारी ने भी अपनी आंखों पर पट्टी बांध ली। गांधारी का कहना था कि जब मेरे पति ही नेत्रहीन हैं तो उन्हें संसार को देखने का अधिकार नहीं है। गांधारी का भाई शकुनी इस विवाह से प्रसन्न नहीं था। गांधारी ने सौ पुत्रों को जन्म दिया और अपने पहले पुत्र का नाम दुर्योधन रखा। mahabharat के युद्ध में जब सभी निन्यानवे पुत्रों की मृत्यु हो गई तो गांधारी ने दुर्योधन के शरीर को वज्र का बनाने का निर्णय लिया। गांधारी ने भगवान शिव से यह वरदान पाया था कि वह जिस किसी को भी अपने नेत्रों की पट्टी खोलकर नग्नावस्था में देखेगी तो उसका पूरा शरीर वज्र का हो जाएगा। गांधारी ने दुर्योधन से कहा कि वह गंगा में स्नान करने के बाद उनके सामने नग्न अवस्था में उपस्थित हो, लेकिन भगवान श्री कृष्ण ने इस बात को जान लिया और मार्ग में ही श्री कृष्ण ने दुर्योधन को रोक लिया और ये कहा कि इतने बड़े होने के बाद भी मां के पास नग्न होकर जाओगे। दुर्योधन श्री कृष्ण की बातों में आ गया और जंघा पर पते लपेट लिए और गांधारी के समक्ष उपस्थित हो गया। जब गांधारी ने अपने नेत्रों से पट्टी खोलकर उसे देखा तो उसकी दिव्य दृष्टि जंघा पर नहीं पड़ सकी, जिस कारण दुर्योधन की जंघाएं वज्र की नहीं हो सकी और अंत में यही दुर्योधन की मौत का कारण बना।